समस्कार स्वागत है दोस्तों आपका इंस्प्रेशनल गुरूजी यूट्यूब चैनल में तो फिर से हम लेकर आए हैं जैनल साइंस के 20 बहुतीक महत्वपूर्ण वन लाइनर स्क्वेशन जो आपको हर एक कम्पेटिटिव एक्जाम की तैयारी में फ्वाइदे मंद होंगे चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं ल canal को सब्स्राइब कर लें बैल आइकर्स करते हैं ताकि वीडियो नोटिकरस आपको टाइम से मिलते रहें और हां एक लायक ज़्रूर कर दे हरे चस्मे में लाल वस्तु देखने पर 20 रंकी दिखाई देती है। जब हम लाल वस्तु देखने हैं तो वो आ मिकाली रंकी दिखाई देई कोज़ी है। मानव श्रीर की सबसे छोटी ग्रंथी कौन सी है तो पिटिचुरी ग्लेंड आपकी सबसे छोटी ग्रंथी है मानव श्रीर की सबसे छोटी ग्रंथी पिटिचुरी ग्लेंड है किसकी चिकित्सा में डायलिसिस का प्रयोग होता है तो जी गुर्दे की चिकित्सा में डायलिसिस का प्रयोग होता है चार क्यों हो चुके हैं नेक्स क्यों आपका राष्ट्रिय सूजना विज्ञान के अंदर की स्थापना कब की गई थी 1977 में 1977 में राष्ट्रिय नेशनल इन्फोर्मिशन साइंस सेंटर की स्थापना की गई थी अलजाइमर रोग से मानव स्रीत का कौन सांग परभावित होता है अलजाइमर से मस्तिस्क आपका माइंड मस्तिस्क आपका जो है वो परभावित होता है पिर अमाशे में भोजन कितने समय तक रहता है वो हमारी अमाशे में 3 घंटे तक 3 hours अमाशे में हमारे भोजन रहता है मनुशे के रुदिर का pH का मान कितना होता है तो 7.4 सेवन पॉइंट 4 मनुशे के रक्त का pH मान होता है pytanie 2nd next सबसे चोटी कोशी का कौन सी होती है तो माइको प्लाजमा माइको प्लाजमा सबसे चोटी कोशी का होती है लाल रट कनिका का जीवन काल कितना होता है लाल रट कनिका का जीवन काल 120 दिन का होता है आतम घाती थेलियों के नाम से किसे जाना जाता है तो लाइसोसोम आपकी आतम हैं एक समान कोशी कांस से मिलकर बनी स रंचना क्या कहिलाती है जल का बर्फ में बदलना कौन सा परिवरतन है जल जब बर्फ में बदलते हैं तो इसे फीजिकल ठानसफोरमेशन याणि भोतिक प्रिवरतन कहते हैं प्यूश गरंथी को नियंतरित करने वाली गरंथी कौन है तो प्यूस गरंथी को हाइपोथेलेमस नाम की ग्लेंड जो है वो नियंत्रित करती है हाइपोथेलेमस शरीर में सब करती कनुपात में पाये जाने वाला निजलवन सोडियम क्लोराइड यानी नमक एनने स्यल है आपका थाइरॉक्षिन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है तो थाइरॉक्षिन की कमी से घेंगा रोग होता है एक लाल फूल को यदि निले प्रकास में देखा जाए तो वह कैसा खाई देगा तो लाल फूल को निले प्रकास में देखेंगे तो वह ब्लैक दिखाई देगा और हरे चसमें से किसी लाल चीज़ को देखेंगे तो भी वह ब्लैक दिखाई देगे पादब कोशिका की भिति कोशिका भिति किससे बनी होती है पादब कोशिका की कोशिका भित सबसे लंबी कोशिका कौन सी है तंत्रिका कोशिका नर्व सेल्स जो है आपकी सबसे लंबी कोशिका है कोशिका की खोज कि आपकी रोबर्ट फुकने की व्यसक लालरक्तगणी ये क्या नहीं पाया जा से DAVID सेल में केंड रक्ड Kingdom सें फॉब्ड тех company क्या नहीं पाया जाता सेंटुस मान्वय की कोशिकाएं हैं तो यह आज की हमारे 20 कोशिकाएं तो आप हमारे यह से डेली देखते रहें आपके इंसे दीरे-दीरे ऐसे खेल-खेल में ही आपकी तयारी हो जाएगी जो कि आपका में बेसिक साइंस है उसको हम दोराते जाएंगे और कंपिटिटिव एक्जाम देरे श्टुटेंट्स लिए बहुत ही इंपोर्टन है तो हमारे चैनल पर विजिट करें सब्सक्राइब करें बैल आइकन प्रेस करें और हमारे फेस्बूक पेज ड्रीम सकसर पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं